मिलफ्चार मेरा सवाल है कि मैं दवाई दुकान है और दवाई दुकान के भगल में मैंने दो दबके को आपस में लड़ते होई देखा जिसमें एक देवनद करते हैं तो दिवनदी को सही नहीं है और ब्रीवी चाहिए इसका बुणियात क्या है जर क्या है मुझे उसकी जनकरी चाहिए सवाल थोड़ा डिफिकल्ट है बाईसाब ने कोई डिफिकल्ट सवाल का है लेकिन जवाब बहुत आसाने सवाल डिफिकल्ट है लेकिन जवाब आसाने जिसके करणा आपका विरोत भी हुआ बैं विरोध करो क्या नहीं मैं इंशालला उसके उपर आओंगा आपके दूसरे सवाल पर आओंगा पहले सवाल का जवाब पर फिर दूसरे सवाल पर आओंगा इंशालला बाई साथ का सवाल है कि तौआ की दुकान दुकान में है और देखते हैं कि चेकिला Without a Man. उते हैं कि डेम्ण में परेली हैं इसमें से सही कुन हैं। बोरों बोलते है कि क्या मैं सही हूं और दुसरा घलत है। माई साथ ये देवबंदी लफ़ कहां से है जो देवबंदी से फारिग हो तो देवबंदी कहते है जो बरेली जगा है बरेली से फारिग होते है तो बरेली कहते है कौन से ये वो मुसल्मान से ये जो गुरान पर अमल करता है जो गुरान और से अधिस पर अमल करता है चाहे द पर अमल करे और Allah के रसूल के साही हडीस पे अमल करे वो से है इसलिए जानने के लिए कुन साही है आपको qur團 मजजी तो तर्जिमे से पढ़ने पढ़ kidding और qur' Bar अगर अगर लोग तर्जिमे से ने पढ़ने के तो मुश्किल है जानने के लिए कुन साइए कोई गलत है तो मेरे तक्रीर की बुनिया थी ये सवाल मुश्किल था जवाब वो तासा ने जो खुरान पर अमल करे और अल्ला के रसुल की साय अधिस पर अमल करे वो लोग साही है आपका दूसरा सवाल यही लोग ने यही लोग ने आप पे तन्कीत की बाई साब दूसरा सवाल मेरा सुन लिए बाई साब मेरा जावब तो पहला सुनो न आप में बोले कि लोग तन्कीत करते है एक उसूल है कि जो भी मशूर है जो भी मशूर है उसके उपर लोग तन्कीत करें दुनिया में सबसे बहतरीन इनसान कौन दुनिया में सबसे मशूर इनसान कौन आदम अले सलाम से लिके आज तक के हिस्ट्री में सब मानते हैं के सबसे बहतरीन इनसान मुम्मस अल्ला सलम है नहीं मुसल्मान गेर मुसल्मान भी कहते हैं अगर आप किताब पढ़ेगे माइकेल एचाट की 100 Most Influential People in History सव सबसे ज़्यादा इंफ्लुइंशन दुनिया में नम्बर वन पे वो कहते हैं मुम्मस अल्हासलम आप जानते सबसे ज़्यादा किताबे अगर कोई इंसान के खिलाफ लिखी गई है वो ही मुम्मस अल्हासलम मुम्मस अल्हासलम जैसे नेक आदमी अच्छे आदमी के बारे में लोग ने सेकड़ों हजारों किताब लिखी है तो मैं तो नाचीज हूँ मैं तो मुकाबले में हुईने उनके और लोग खिलाफ कब लिखते मिसाल की तो मुम्मस अल्हासलम जब पेगाम पोचा है अपना तो उस वक्त कई लोग थे जिनके जाती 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 तो आप देखिए जो भी मशूर इनसान है, मैंने कहता हूँ मैं मशूर हूँ, मैं तो बात करना भी नहीं जानता था, बच्पन से खलाता था, बात करते करता है, अल्ला के राम में दावत देने के वज़े से अल्ला ताला ने इस मकाम पर पुछाया, ना है मैं अपने आपको आलिम कहता हूँ, मैं तो तालिम कहता हूँ अपने आपको, लेकिन क्योंके मैं जो भी बात कहता हूँ, कुरान मजीद के हवाले से कहता हूँ, जो भी बात कहता हूँ, हदीस का हवाला देता हूँ, आज भी जो तकरीमे में ने कहा, हवाला दिया ना, मैं इनसान हूँ गल् अगर कुछ गलत कहता हूं इसी लिए सवाल जवाब का सेशन होता है लेकिन जो लोग मुझे गलत थाबित नहीं कर सकते तो ढूनते हैं कुछ चीज को पकड़े जिसको तोड़ मरोड़ के पेश करें लोग के सामने मेरे बारे में गलत सेमी पेश करें मैं जानता हूँ कि यहां के और्गनेजर ने कहा कि एक वीडियो क्लिप वीडियो क्लिप लोग आम कर रहे थे इसमें क्या है कि जाकी रभाई कहते है कि मुझे से मांगना हराम है मुझे से मांगना हराम है अभी मैं जब कुरान को छोड़के वेस्स आबित कर रहा हूं मुम्मद صلى الله عليه وسلم को मानना चाहिए तो क्या ये शक्स कह सकता है कि हुम्मद صلى الله عليه وسلم को मानना आराम है इसमें दोचीद हो सकती है ये वीडियो क्लिपिंग की रेकॉर्डिंग कोई पीस टीवी पहाई नहीं जब मैं तक्रीर करता हूं बात करते हैं कोई भी रेकॉर्डिंग करते रहते हैं हो सकता है कि स्लिप आफ दे टंग है क्या कि सबकते लिसान यह हो सकता है किसी ने तोड़ मरोर के पेश किया है और तोड़ मरोर के पेश करना बहुत आसान है मिसाल की तोर पर मैं आपसे पूछूँगा मुसल्मान से कि जॉज बुश कैसे इंसान है उमने गां जॉज बुश अच्छे इंसान नहीं है नहीं को काट दूंगा लगेंगा जोजबूच अच्छे इंसान है उसको खुदकों मैं दिखाऊंगा अपने का नहीं हो शकता है सब्सक्तेनैन हो सकता है इंदिcus यह सिस्टिप ऊफडवर तंग नहीं है उसने कहा कर लादना जोड दिया अच्छे्ट इंद्ध समय Fair ने वो दासाने, मीडिया, मीडिया टेक्नोलोजी, तो इस तरी के से कई क्लिपिंग फ्लोट हो रहे मार्किट के अंदर, कि जाकिर भाई बिलना दिन का साथ दे रहे, और कब साथ दिया, आप यूट्यूब पे जाएंगे, तो आपको क्लिपिंग मिलेंगे, कि जाकिर मजजिद से जूते चोरी कर रहा है, जाकिर मजजिद से जूते चोरी कर रहा है, अभी कोई आदमी सुट पेंगे, मेरे अभी शिरवानी पेना, माशालला, सुट पेंगे, आक्टिंग करके, तो ये लोग अगर खुलम खुला सामने आके, सवाल का मुख्या, आम तोर पे मझभी तक्रिव में खुरला, पूछने का जो को मुख्या का रहता है, होता है तो छिट से, मैं पसंद करता हूँ हूँ पोचया हूँ, भाई मैं इंसहान हूँ गल्टी कर सकता हूँ, गल्टी करूंगा तो बोलूंगा माफ करना, भाई इंसह कि लिए था वाय जो कुरान के होला यह गलत है अगर हमक हुआ है अन्होंगा, उसी तरीखेछा भे मह और मेरे 될ूंब पे विडियो ट्लिपंग तोड मोनोक करके प्पेश करना उसी तरी दरीगे से महम्म really ﷺ کے خلاف ہزاروں کتابے ہیں ہزاروں کتابے ہیں उनके خلاف तू मैं कोशिश कर रहा हूं कि अल्ला सुभान ताला का पैगाम पेश करो लोगों को कुराण के खरीब लेके ढूँ सइय हदिस के गरीब लेके ढूँ जो लोग चाहते हैं कि इन्सान कुराण के चरीब 나 आये साई अधिस के करीब ने आएं तो वो लोग ऐसे हरकत कर रहे इसलिए माशालला माशालला क्या हो रहा है कि लोग मेरे तक्रीड सुनके अलहम्दलिल्ला इस नाचीस के जर्ये हजारो लोग लाखो लोग कुरान मजीद के करीब आ रहे है वो लोग जिनको पसंद नहीं है कि मुसल्मान कुरान के और करीब आए साई हदिस के करीब आए वो लोग को परिशानी हो रहे है और वो लोग तोड मुलोड के पेश कर रहे हैं मीडिया में अभी कोई भी इनसान जो जरा भी बुद्दी रखता है जब मैं कुरान और हदीथ के इलावा बाइबल के जरीए थाबित करता हूँ कि मुहम्मद स्वाल स्वाल में मानना चाहिए वेद के जरीए थाबित करता हूँ क्या वो इनसान बोल सकता है कि मुहम्मद स्वाल स्वाल को मानना हराम है अभी अगर में कहा मुमश्याल स्илत्यालाश्यों को मानना हराम है अभी किया करेंगे ये मेरा लफ वे पेश करेंगे मिसाल के तोर पे कुरान में लिखा हुआ है कि नमाज मत पढ़ो कुरान के आयत है कुरान के आयत है सुरे निसा में सुरा नमबर चार आयत नमर तैटालिस में कि नमाज मत पढ़ो पूरी आयत है नमाज मत पढ़ो नशे के आलत में नमाज मत पढ़ो मानना हराम है क्या कॉंटेक्स में अगर मैं आपके सवाल का जवाब दे रहा हूं और आपके सवाल को दोराता हूं कि मुम्मद स्वासुन को मानना हराम है दोराता हूं तो वो लेकर बताएंगे दोको जाकिर ने का पे लेकिया है ताके वो निजात पाएंगे दुन्या और आखरत में उप हब धाएंट स्वाल है आपका जी दूसरा सवाल है मेरा दीसरा नहीं दूसरा दीसरा तीसरा भाई साथ ठीक है यह तीसरा सवाल है कि ब्रेली समाज के लोग सुभर्श में या नभी सलाम अलेका प्ड करते हैं कारण बाइसाब का सवाल है कि कुछ लोग या नभी सलाम आलेकुम कहते हैं कुछ लोग नहीं कहते हैं क्या कारण है जैसा मैंने का बाइसाब आपके सारे सवाल का एक जवाब दे तो आसान जवाब कि जो कुरान से मिलता है वो सही है जो कुरान से टकराता है वो गलत है तो जो भी अगर आपको सवाल पूछे बैसा पूछो भाई कुरान का कुंसा हवाला है आपका सवाल है قرآن की कुन सी ओ multiplic में का गिया है या हदित का कुन सी हवाला है असान आपको एक मास्टर की दे तो मास्टर की और है मास्टर की सारे ताले को खोलने वाली चाबी मास्टर की कोई भी कुछ बूले आप अपना सुबूत पेश करो अगर आप सच्छे हो यह गते है कि करो अगर सही हदीश से मिलता है कुरान से मिलता है तो सही है तो कोई भी कुछ भी सवाल करे उनसे पूचो कुल हातु बुरान अकुम आप अपना सबूत पेश करो बुरान पेश करो अगर आप सच्छे है मैं आप से सवाल पूछना चाता हूँ आपने इतने सवार पूछे मुझे हाँ आपने का इसलाम का मुताला किया है नहीं किया है अब इतने सवार इसलाम के बारे में क्यों पूछ रहे जी बगल में मुस्लिम का दुकान है तो जानकारी मिलते रहता है तो मुस्लिम की दुकान बगल में है बगल के मुस्लिम ने आपको भेजा हैंगा ये पुछने के लिए नहीं नहीं गलत बात है आप पुछना चाहते है तो भाई साब आप इतनी तहकी कर रहे हैं बरेलवी देवबंदी बाई साब आप कुरान को तर्जुमें से क्यों ने पड़ते वह बाद नहीं आज बहुत चला था दो ही गुट में बिल्कुल साइथ वह चुप्चाप सुन रहा था हां तो अभी आप से आके पूछन पूछूंगा तो जवाब मिलगी आपको ना कि कुरान मजी सबसे बहतरी इन किताबें जानने के लिए क्या हाक है क्या गलत है समझे अपना तो मेरी धरकौस ते आप से भाई साब कि आप कुरान